हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम लोग लेकर आए हैं होली स्पेशल पे गुजिया। तो हम आपको बताएँगे कि कैसे क्रिस्पी और बहुत ही अच्छी गुजिया कैसे बनती है। होली में जब तक गुजिया और पापड़ ना हो तो होली कुछ फीकी सी लगती है। तो चलिए देखते हैं एक नई रेसिपी और हम आपको एकदम न्यू मेथड से बनाएँगे कि ये क्रिस्पी गुजिया कैसे तैयार होती है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स को मैंने उस ग्राइंड कर लिया था। मैंने चॉप करके नहीं, आपको आ, मैंने ग्राइंड करके डाला था और इसका एक जो टेक्सचर आता है बहुत ही डिफरेंट होता है तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैंने यहाँ पे 300 ग्राम खोया लिया था। और अब खोया को हमने इसको थोड़ा सा भूनना है, बहुत ज़्यादा आपको डार्क नहीं करना है, थोड़ा लाइट ही शेड रखना है। और इसमें मैंने शुगर ऐड किया है। हमने यहाँ पे वन कप शुगर लिया है। आप शुगर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो जितना भी शुगर था थोड़ा सा बचा था उसको भी हमने इसमें ऐड कर लिया है। और ऐड करने के बाद अब हम इसमें मिक्स करेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो आपको कंटिन्यू उसको चलाना है क्योंकि शुगर अच्छे से डिज़ोल्व हो जाना चाहिए। तो हम इसको चलाते रहेंगे। और फिर मैंने यहाँ पे मखाने को भी हमने एक हल्का सा ग्राइंड कर लिया था, तो छोटे छोटे पीसेस में हो गया था और इसको हम लोग मिक्स कर लेंगे। तो इससे काफ़ी क्रिस्पी आता है गुजिया जो रहती है, तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैंने यहाँ पे किशमिश भी लिए हैं और वॉलनट्स और आलमंड को मैंने साथ में ग्राइंड कर लिया था। और जो ड्राई फ्रूट्स आपको इसमें डालना हो आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो मैंने सारे ड्राई फ्रूट को मिक्स करके इसको स्लो आंच पे कंटिन्यू चला रही हूँ। और उसके बाद जब ये रेडी हो जाएगा तो इसको हम लोग साइड कर लेते हैं। तो गुजिया का स्टफ़ बन के तैयार है। तो ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो अब हम लोग तैयार करते हैं इसका मैदा लिया है मैंने यहाँ पे, मैदा दो कप टू कप लिया है और उसमें मैंने घी ऐड किया है। और इसमें घी काफ़ी अच्छे से डालिएगा क्योंकि जब तक इसमें घी अच्छा नहीं, प्रॉपर नहीं पड़ेगा तो ये सॉफ्ट हो जाएगी। और इसमें मैंने सॉल्ट ऐड किया है, थोड़ा सा आप इसमें सॉल्ट ऐड कर लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो गुजिया का डो बन के यहाँ पे तैयार है। अब इसको हम लोग छोटे छोटे बॉल्स में हमने इसको बॉल बना लिया है और इसको फिर बेल लेंगे। तो यहाँ पे छोटी छोटी बॉल्स तैयार हैं। अब इसको आप बेल लीजिए और बहुत ही ध्यान रखिएगा कि बहुत पतला भी हमको नहीं रखना है, क्योंकि अगर आप बहुत पतला रखेंगे जब स्टफ़ करेंगे और छानते टाइम जब इसको फ्राई करेंगे तो ये चीज़ गुजिया जो है फट जाएगी। तो आप इसको थोड़ा सा नॉर्मल रखिए और हाँ, इसमें घी की क्वांटिटी काफ़ी अच्छे से आपको रखनी है जिससे ये क्रिस्प बना रहे, क्योंकि सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। तो अब हम लोग इसको स्टफ़ कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे सब कुछ सारे जो बॉल्स थी उसको बेल के और हमने इसको खोए की स्टफिंग कर दी है और स्टफिंग करके अब हम इसको सेट करेंगे। तो हमने यहाँ पे एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लिया है और पानी लेने के बाद हम इसको साइड में हल्का सा लगाएँगे जिससे ये अच्छे से चिपक जाए क्योंकि फ्राई करते टाइम ये फटे नहीं। और इसको हम लोग ऐसे फिक्स करने के बाद आप ऐसे टर्न कर कर के इसके डिज़ाइंस बना सकते हैं। और अगर आपके पास गुजिया का, गुजिया बनाने वाला कटर हो तो आप उसमें सिंपली बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे, मैं काफ़ी इसको जल्दी मैंने इसको बना लिया है, सेट कर लिया है। और मैं आपको एक और डिज़ाइन बताऊंगी कि गुजिया को हम लोग दूसरे डिज़ाइन का कैसे बना सकते हैं, तो मैं आपको वो भी बताऊंगी। तो जैसे ही मैंने इसको पहले सेट कर लेती हूँ और ये डिज़ाइन, और ये डिज़ाइन मुझे मेरी मम्मा ने सिखाया है बनाना, तो और मुझे बनाने में काफ़ी मज़ा भी आता है। तो चलिए अब हम लोग आपको बताते हैं कि हम लोग अब गुजिया की दूसरी डिज़ाइन को कैसे तैयार करते हैं। तो एक जो होती है कलाकंद वाली डिज़ाइन, वो भी काफ़ी अच्छी लगती है क्योंकि ये तो शायद, ये तो नॉर्मल एंड कॉमन है, तो हम लोग जब तक गुजिया में अच्छे अच्छे डिज़ाइंस ना डालें तो शायद थोड़ा सा कम लगता है। तो ये एक एक डिज़ाइन तो हम लोग की तैयार हो गई है। आप लोग चाहें तो आप ऐसे नॉर्मल भी कर सकते हैं। और उसके बाद ये जो साइड में डिज़ाइन बनाने के बाद आप ऐसे स्पून से कट कर दीजिए और फोक से ऐसे फोक से डिज़ाइन करने के बाद आप दोनों कॉर्नर को पकड़ के मिला दें। तो ये एक और डिज़ाइन बन जाती है और ये काफ़ी खूबसूरत भी लगती है। तो एक डिज़ाइन मैंने ऐसे भी बनाई है, तो आप दो तीन डिज़ाइन इसमें बना सकते हैं, तो देखने में भी ये अच्छी लगती है। और अगर आपको सिंपल रखना हो तो आप सिंपल भी रख सकते हैं, एज़ your wish, अपने अकॉर्डिंग, अपने टाइम के अकॉर्डिंग आप इसको कर सकते हैं। तो सारी हम लोग की गुजिया जो है बन के तैयार है। अब इसको हम लोग फ्राई कर लेते हैं। ओके, तो आप लोग देख रहे होंगे इसमें फटी भी नहीं है, बहुत प्रॉपर है। तो हमने यहाँ पे घी को गर्म कर लिया है और गर्म करने के बाद हम इसको सारी गुजिया को उसमें डाल देंगे। फ्लेम को बहुत हाई नहीं रखना है क्योंकि आपकी हाई फ्लेम से गुजिया जो है तुरंत गोल्डन हो जाएगी, लेकिन वो क्रिस्प नहीं बनेगी। तो फ्लेम को मीडियम पे आपको रखना है, मीडियम पे रखना है और हल्के आंच में इसको फ्राई करते रहना है। तो ये दोनों साइड जब अच्छे से फ्राई हो जाए उसके बाद फिर हम लोग इसको निकालेंगे। तो मैंने डाल दिया है सारी गुजिया को और डालने के बाद इसको स्लोली स्लोली हम लोग फ्राई कर रहे हैं क्योंकि हमको क्रिस्प और अच्छी सी गुजिया तैयार करनी है होली के लिए। तो जैसे ही एक साइड कंप्लीट हो जाएगा हम इसको दूसरे साइड तो टर्न कर देंगे क्योंकि हमको दोनों साइड अच्छे से इसको गोल्डन फ्राई करना है। तो आप स्लोली इसको टर्न करिएगा तो सारी गुजिया को हम लोग दूसरे साइड भी अच्छे से पका लेंगे। तो हमारी गुजिया जो है फ्राई होके तैयार है। अब इसको हम लोग एक कोई भी प्लेट में या किसी भी चीज़ में इसको निकाल लेते हैं।
तो हमारी गुजिया बन के तैयार है। तो आप लोग अपना होली फेस्टिवल अच्छे से एंजॉय करें। तो let the festival burns.